साथियों, देखिएगा, बहुत एक अच्छी न्यूज़ आ रही है। 2019 के अंदर जो ये फॉर्म निकले थे CISF HCM है, उसका जो है वो अब Exam Date आ चुका है। तो Exam Date को लेकर के आपकी जो तैयारी अब तक चल रही थी, because कई बार ये बोला गया था कि साहब 2019 की जो वैकेंसी है CISF HCM, वो हो सकता है कि वो कैंसिल हो जाए, लेकिन कैंसिल नहीं है। इसका Exam Date और सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा किस जोन में कितने विद्यार्थियों को जो है लिया गया है इस एग्ज़ाम के लिए, क्या कुछ रहने वाला है, वो पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको पहुंचेगी, वो आप सुनिए। ये आप देख रहे होंगे कल ये आया था और कल आने के बाद में यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें एकदम क्लियर हो चुकी हैं। यानी कि जो HCM की वैकेंसी थी 2019 में CISF के अंदर, अब कंडक्ट ऑफ रिटन एग्जामिनेशन, यानी इसका जो रिटन एग्जामिनेशन है वो कंडक्ट होगा। काफ़ी दिनों के बाद में, बहुत एक लंबे समय के बाद में ये गुड न्यूज़ आई है 2019 की वैकेंसी के बारे में। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें एकदम एकदम ट्रांसपेरेंट है, एकदम क्लियर है और वो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ये देखिएगा नेम ऑफ जोन है, इन इन जोन के अंदर जो एग्ज़ाम होने वाला है यहाँ पर, यानी कि जैसे सपोज करिएगा एनसीआर जोन न्यू दिल्ली से इस जोन के अंदर सत्तावन हज़ार विद्यार्थी जो हैं वो क्वालिफाई हुए हैं और इनका जो है वो एग्ज़ाम होगा, यानी कि इनका जो एग्ज़ाम होगा वो 10, 11 और 12 तारीख को होगा, यानी जून में 10, 11, 12 3 तारीख जो है यहाँ पर होने वाला है। इसके बाद में देखिएगा 7 और 8 नंबर पे ले रखा है, जैसे कि N Z first New Delhi ये जोन है और इसमें जो विद्यार्थी हैं वो लगभग जो है एक लाख तेरह हज़ार तीन सौ छब्बीस के आसपास हैं, जिनका जो एग्ज़ाम होगा वो 13, 14 और 15 को होगा। यानी ओवरऑल जो पेपर जो विद्यार्थी देंगे वो 3,03,000 विद्यार्थी जो हैं वो इस, इस एग्ज़ाम में भाग लेने वाले हैं। बहुत सारी चीज़ें और आप देख लीजिएगा, एक्चुअल में ये सारी चीज़ें आगे जो लिखी गई बात में एकदम क्लियर होती हैं। यानी it is propose to finalize examination centres with seating capacity of 1000 candidates for written examination. यहाँ पर रिटन एग्जाम होगा आपका। और यहाँ पर देखिएगा एक चीज़ और लिखी गई है इसमें कि साहब ये टेंटेटिव है, यानी कि अभी ये फिक्स नहीं की गई है, लेकिन आप ये मान के चलिए 2019 से अब तक इतना ज़्यादा पेंडिंग हो चुका है, आगे पेंडिंग नहीं होगा। और अगर ये डेट ये जो अनाउंस की गई है तो इसका मतलब है इन्हीं डेट्स के आधार पर जो है आपका एग्ज़ाम करवा लिया जाएगा। तो आप अपनी तैयारी को बेस्ट रखिएगा, जो सिलेबस है उस सिलेबस को ध्यान में रखते हुए इस एग्ज़ाम की जो है तैयारी में आप लग जाइए। एग्ज़ाम आपका जून में होने वाला है, आगे जो है इसे पॉसिबिलिटी है कि ये पोस्टपोन बिल्कुल नहीं होने वाली है जो Exam Date है, इसको लेकर के अपना एक टारगेट बना लीजिएगा, लगातार अपने सिलेबस को रिवीजन करते हुए और इस एग्ज़ाम में आप पार्टिसिपेट करिएगा। बेस्ट ऑफ लक मेरी तरफ से, आपका एग्ज़ाम जो है अच्छा जाए। सभी दोस्तों तक इस न्यूज़ को ज़रूर पहुंचा दीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इसी तरह की न्यू अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.